ये जो तुम रिवाइज कर रहे हो लास्ट डे में for your next tax exam, I am sure तुम इसमें जान लगा के रिवाइज तो कर रहे हो, लेकिन ऐसा है कि वी आर ऑल ह्यूमंस, तो कहीं ना कहीं जो हम टारगेट सेट करते हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सेट हो जाता है और एक्शंस कहीं ना कहीं थोड़े से कम हो जाते हैं। तो इस चीज को लेके घबराना नहीं है, you are not alone, everybody is going through this, I am sure सबके साथ ऐसा होता है, जब अपने भी पढ़ते थे ऐसा ही होता था। तो इसीलिए there is still time, chill करना और जिस तरह से तुम पढ़ रहे हो बस पेस को थोड़ा सा इंक्रीज कर लो और वैसे ही पढ़ाई कंटिन्यू करना। Do not focus on what is left, focus on what all you covered. तुम सोचोगे कि हाँ कवर भी अपने काफी कुछ किए, ठीक है कुछ चीजें बची हुई हैं वो भी कर लेंगे, टाइम है, करते हुए चलो। आज का ये जो अपना वीडियो है, ज्यादा टाइम मैं नहीं लेने वाला, लेकिन रिविजन जितना इंपॉर्टेंट है लास्ट डे का, उससे दो लेवल ऊपर अपना एग्जाम पेपर, वो जो थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स वाला टाइम होता है ना, वो इंपॉर्टेंट होता है। और ऐसा होता है कि आप कितना ही रिवाइज कर लो, but if you don't know how to use, utilize those three hours fifteen minutes in the best possible manner, वो कहीं ना कहीं मार्क्स में दिख जाता है। तो बस ज्यादा टाइम मैं बिल्कुल नहीं लेने वाला। I know the value of time जो आप एग्जाम देने वाले हो, इतना बड़ा पेपर है, इसीलिए सिंपल रखेंगे, शॉर्ट रखेंगे और बस थ्री आवर्स फिफ्टीन मिनट्स को मैं रन थ्रू कराऊंगा आपके लिए, मेरे साथ साथ यहां सुनते रहना। सबसे पहले एग्जामिनर आपको चार बुकलेट देने वाला है। एक क्वेश्चन पेपर होगा फॉर सेवेंटी मार्क्स, थर्टी मार्क्स का एमसीक्यू अलग होगा, सेवेंटी मार्क्स का एक क्वेश्चन पेपर रहेगा डीटी आईडीटी का। नेक्स्ट दो आंसर शीट्स आपको मिलेंगे, one for DT one for IDT, दो आंसर बुकलेट्स होंगे। शुरू में ही डीटी को अलग आईडीटी को अलग करके रख लेना, प्लीज ये गलती मत करना कि आप डीटी में आईडीटी लिखा हो, आईडीटी में डीटी लिखा हो, रिजल्ट विथहेल्ड होता है, फिर मिलबाजी करते रहना पड़ेगा। Please don't do this. शुरू में ही वो आइडेंटिफिकेशन अलग कर लेना, डीटी में डीटी, आईडीटी में आईडीटी, सिंपल। नेक्स्ट एक लास्ट बुकलेट रहेगा एमसीक्यू वाला बुकलेट, उसमें अपना थर्टी मार्क्स का एमसीक्यू रहेगा और उसी के साथ आपको ओएमआर शीट अटैच्ड मिलेगा, डीटी आईडीटी कंबाइंड एक ही ओएमआर शीट होगा, अलग अलग नहीं होता इसका। तो ये अपना चार बुकलेट्स रहेगा, इसको प्लीज ढंग से मैनेज करना। That is the first job that you have to do. Next अपने को फिफ्टीन मिनट्स में क्या करना है, एमसीक्यू बुकलेट बंद रहेगा, वो आपको उस समय मिलेगा भी नहीं, वो तो राइटिंग टाइम के साथ मिलता है। इनफैक्ट जब आपको क्वेश्चन पेपर मिला है, आपको क्वेश्चन पेपर को बेस्ट पॉसिबल मैनर में पढ़ लेना है। किस तरीके से पढ़ना है, आराम से टाइम लेके पढ़ना। मैं बोलूंगा जो अपना पंद्रह मिनट है उसमें से फाइव टू सिक्स मिनट्स आप जीएसटी पढ़ लेना, वो रिलेटिवली स्टेबल होगा, ज्यादा कुछ उसमें नहीं होगा चैलेंजेस। उसके बाद आप इनकम टैक्स पढ़ लेना। तो इस तरह से आपको पूरा क्वेश्चन पेपर पढ़ना, कीपिंग इन माइंड। अब इस रीडिंग टाइम में आपको ये डिसाइड करना है कौन सा पेपर पहले अटेम्प्ट किया जाए। नॉर्मली आप एक सेट एजेंडा लेके चले जाओगे, भाई डीटी अपने को पहले अटेम्प्ट करना है, अटेम्प्ट करना है या आईडीटी पहले अटेम्प्ट करना है। बट मैं बोलता हूं, मैं बोल, बोल रहा हूं इनफैक्ट इस टर्म में स्पेशली कि जो अपना 15 मिनट का रीडिंग टाइम है ना, उसमें डिसाइड करने का कि आपको क्या अटेम्प्ट करना है। सबका स्ट्रेंथ अलग होता है, सबका पेपर का अप्रोच अलग रहता है। अगर तुम जब रीडिंग टाइम में पढ़ के तुमको लगा डीटी अपने से संभल जाएगा, ज्यादा देखा देखा क्वेश्चन आए, गो फॉर डीटी फर्स्ट। अगर तुमको लगा नहीं आईडीटी ज्यादा रिलेटिवली सेफ लग रहा है, देखा देखा क्वेश्चन है, गो फॉर आईडीटी फर्स्ट। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जिसमें तुमको पेपर पढ़ के ज्यादा कॉन्फिडेंस आ रहा है ना, go for that one first. Simple सा हिसाब है। अब 60 मार्क्स का जो इनकम टैक्स है उसमें अपने देंगे लगभग से लगभग 1 our 45 minutes to 1 our 50 minutes. और जो अपना 40 मार्क्स का आईडीटी है उसमें हमने टारगेट रखेंगे 1 आवर का, बट ऑब्वियस बात है थोड़ा सा ब्रीच होगा, 1 hour 10 minutes to 15 minutes maximum. ये अपना ओवरऑल 3 घंटे का अप्रोच रहेगा। 15 मिनट्स में करना है पहला डीटी आईडीटी, ये, ये डिसाइड कर लिए। नेक्स्ट जब डीटी करना है तो क्या सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने का, आईडीटी कर रहे हैं तो क्या सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने का, कौन सा नहीं अटेम्प्ट करना है दोनों में, प्लीज 15 मिनट्स में इसको डिसाइड करके बैठ जाना। 15 मिनट्स में it is very important for you to decide all of this. जब ये कर लिया तो you know कि अब आपको 3 घंटे में 3 घंटे को किस तरीके से यूटिलाइज करना है वो आपने 15 मिनट्स में सेट कर लिया है, तो एटलीस्ट आपको उसमें दिमाग नहीं लगाना। The moment writing time begins, सबसे पहले चले जाओ एमसीक्यू में और इस तरीके से अटेम्प्ट करना। Let's say you are attempting IDT first, तो आप एमसीक्यू आईडीटी का पहले लो, फिर उसका रिटर्न ले लो, आईडीटी रैप अप करो full 40 marks. Next if you are attempting DT second, तो आप एमसीक्यू डीटी का लो, उसके बाद उसका राइटिंग टाइम ले लो, या ऑटोमेटिकली अदर कर दूसरा तरफ कर रहे हो, पहले डीटी तो MCQ and writing, then IDT तो एमसीक्यू एंड राइटिंग। ये मत करना कि आप सारा 30 मार्क्स के एमसीक्यू एक साथ अटेम्प्ट करो and then you move on to the written question, ये मत करना, क्योंकि अपना thought process for DT is different, IDT is different. वो आप लॉ में पूरा घुस जाओगे एमसीक्यू के अंदर, so it's better utilise that advantage while writing questions. तो let's say you are attempting GST first, तो आप पहले उसके एमसीक्यूज को अटेम्प्ट किया आपने, उसमें एक फ्लो बना अपना पेपर पैटर्न का, आईडीटी लॉस का फ्लो बना, सोचने लगे हाँ ऐसा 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 है, फिर अपने आईडीटी का क्वेश्चन लेकर बैठ गए रिटर्न, वो फ्लो का फायदा उठाया। Stop IDT after 1 hour 15 minutes to 1 hour 15 minutes maximum, उससे आगे जाने का ही नहीं है। फिर अपने चले गए डीटी में, पहले एमसीक्यू किया और उसके बाद चले गए राइटिंग टाइम, रिटन क्वेश्चंस कर लिया, तो क्या फ्लो में एक रैप अप होगा, ये मेन चीज। नेक्स्ट, जब आप एमसीक्यू कर रहे हैं तो एमसीक्यू में भी कुछ एमसीक्यूज होंगे, ऐसा नहीं कि सारा एक बार में करने का, नहीं, कुछ एमसीक्यूज होंगे जो देख के लगना है इसमें बहुत टाइम टेकिंग है एंड ये 2 मार्क को जस्टिस नहीं दे रहा, उसको गोला मारना और आगे भाग जाना। ऐसा नहीं कि उसको भी अटेम्प्ट करने का है, नहीं, अगर आप 1 मिनट दे दिया और आपको लग रहा है कि भाई this is time taking, एक बार उसको गोला मार के आगे बढ़ जाना, लास्ट में उसको वापस आके देख लेंगे, छोड़ने का नहीं है, लास्ट में वापस आके देख लेंगे। वर्स्ट केस वर्स्ट अगर आपको लास्ट में टाइम ना मिले, कोई भी चार में से एक रैंडम ऑप्शन टिक करके आ जाना, खाली मत छोड़ना, but at the same time don't spend ten minutes in solving one MCQ यार ये मत करना, बहुत जन ये कर देते हैं। उसके बाद जब रिटर्न टाइम आएगा, रीडिंग टाइम में आपको ये भी समझ आ जाएगा पेपर लेंदी है या नहीं है। ये बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजिकली आपको समझना होगा, समझ में आ जाएगा देख के कि यार इसमें बहुत सारे एडजस्टमेंट्स है, this is going to take time और ये मार्क्स को जस्टिफाई नहीं कर रहा। क्वेश्चन लेंदी है, नोट्स को कम कर देना, अपने आप नोट्स को कम कर देना। कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि लेंदी क्वेश्चंस के लिए आपको नोट्स यूटिलाइज करना है, नोट्स भी जम के लिखना है, बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं होता। नोट्स आपको फुल फोकस उन क्वेश्चंस में होना चाहिए जो थोड़े थियोरेटिकल क्वेश्चंस है, फॉर एग्जांपल एग्जेम्पशंस वाले, इनवॉइसिंग वाले, रिटर्न्स वाले, जो थोड़े से थियोरेटिकल क्वेश्चन है वो एग्जेम्प्ट है या नहीं है वो आपको बताना है, तो उसमें आपको दो या तीन लाइन का एक एक नोट देना है, दैट इज ओके. बट जो आप जीएसटी कंप्यूटेशन वाला अगर सम कर रहे हो यार, उसमें बहुत ज्यादा नोट्स फोकस मत हो जाना, क्योंकि प्रोबेबली वो वो हमें एडजस्टमेंट्स ही बहुत सारे होंगे जो आपका टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो पहले मेन क्वेश्चन, अगर आपको लग रहा है कि यार मेन क्वेश्चन बहुत लेंदी है, नोट्स विल टेक टाइम, उधर ही नीचे ब्रैकेट में दो लाइन में नोट दे देने का कि as per this, as per section this, this happens, खत्म बात खत्म। इनके सेक्शन नंबर याद नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, टैक्स का पेपर है, nobody is going to question you question that. नहीं याद है सेक्शन कोई दिक्कत नहीं, सीधा जो प्रोविजन ध्यान है वो लिख देना ब्रैकेट में, बात खत्म। ये हुआ पहला। इस तरीके से आपको अपना पूरा पेपर अप्रोच करते हुए चलना है। अगर आपको लग रहा है कि, और सबसे बड़ा चीज है टैक्स में, मैं रिपीट से ये बोल रहा हूं, सबसे बड़ा चीज है time management. Monitor your three hours very effectively. चार पार्ट में इसको तोड़ने का, GST MCQs, GST descriptive, income tax MCQs, income tax descriptive. GST कुल मिला के आपको एक घंटा पंद्रह मिनट से मैक्सिमम, उसको तो एक्सीड आप कर ही नहीं सकते, और इनकम टैक्स आपको एक घंटा पैंतालीस मिनट से आप एक्सीड नहीं कर सकते, वरना दूसरा वाला मार खा जाएगा। ये अब जब एक घंटा पंद्रह मिनट जीएसटी को दे रहे तो एमसीक्यू जो है वो आपको पंद्रह से बीस मिनट का टारगेट लेके चलना होगा। इनकम टैक्स के एमसीक्यूज अगेन आपको ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव मिनट्स का टारगेट लेके चलना पड़ेगा। मॉनिटर योर टाइम, घड़ी जरूर से लेके जाना और सामने रख के बैठना। द मोमेंट आपको लग रहा है यार पंद्रह मिनट क्रॉस हो गया, अब जीएसटी का दो एमसीक्यू बाकी है, थोड़ा सा आपको जल्दी करके वो रैप अप करना पड़ेगा और उससे आगे बढ़ना पड़ेगा। लेट से आप कोई आठ नंबर का क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो, तो वो आठ नंबर के क्वेश्चन में आप कितना टाइम दोगे, वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देना, वन पॉइंट एट से मल्टीप्लाई कर देना, उससे ज्यादा टाइम आप नहीं दे सकते।
जहां वो टाइम खत्म हो गया फिर आपको देखना पड़ेगा कि अब ये क्वेश्चन को हमको रैप अप करना पड़ेगा वन से टू मिनट्स के अंदर में, and then you have to make sure कि नेक्स्ट क्वेश्चन से वो रैप वो बच जाए टाइम। अगर आपको टाइम क्रंच हो रहा है ना, टाइम क्रंच हो रहा है तो save the theoretical questions for the last. उससे क्या होगा, अगर आपका टाइम क्रंच है, समझ आ रहा है पेपर लेंदी है, तो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को लास्ट की तरफ में रखने से क्या होगा, जब आप लास्ट में वो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस लोगे, so you can cut short, cut down on the explanation. Practical में तो आप ये नहीं कर सकते ना, लास्ट क्वेश्चन में आप एक्सप्लेनेशन कट शॉर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट, कंप्यूटेशन वाले क्वेश्चन, इनकम टैक्स कंप्यूटेशन एक आने वाला है, जीएसटी कंप्यूटेशन एक आने वाला है। फर्स्ट क्वेश्चन इसको अटेम्प्ट मत करना। बहुत जन ये करेंगे कि इनकम टैक्स का रिटर्न टाइम चालू हुआ, आप चालू कर ले सीधा कंप्यूटेशन वाले क्वेश्चंस के साथ, नहीं, ये मत करना। एक क्वेश्चन कम से कम ऑप्शनल वाले अटेम्प्ट कर लेना, एक या दो क्वेश्चन पहले ऑप्शनल वाले अटेम्प्ट करना, वो फ्लो क्रिएट कर लेना उस सब्जेक्ट का, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का, फिर आप आना इनकम टैक्स कंप्यूटेशन वाले क्वेश्चन में, वरना बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड कर दोगे कंप्यूटेशन में and then you will face a problem in completing the remaining paper. ये ये गलती मत करना। सेम विद जीएसटी, जब आप कंप्यूटेशन देख रहे हो, कंप्यूटेशन को तुरंत अटेम्प्ट नहीं करने का, पहले एक या दो ऑप्शनल क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लो, then come back to computation. Computation तो कंपलसरी है, वो तो करना ही है, बट एक या दो क्वेश्चन के बाद में उसको करना, but at the same time end में मत करना, क्योंकि वापस उसको टाइम भी तो देना पड़ेगा ना थोड़ा सा। सो ये स्ट्रैटेजी फॉलो करना है, कॉम्प्लिकेटेड है बट इसको फॉलो करने का। फर्स्ट फिफ्टीन मिनट्स डिसाइड करना फर्स्ट क्या करना है, DT IDT and the question attempting sequence क्या होना चाहिए वो डिसाइड किया, उस हिसाब से अपने पेपर लेट से डीटी फर्स्ट, तो एमसीक्यू फर्स्ट, रिटन उसके बाद में डीटी रैप अप किया, फिर आईडीटी में एमसीक्यू फर्स्ट और उसके बाद में रिटन। इस तरह से आपको पेपर को अटेम्प्ट करना है। जब आप रिटन अटेम्प्ट करो, एमसीक्यू में ध्यान रखना बड़े वाले क्वेश्चंस को गोला मार के आगे बढ़ने का, एक बार के लिए लास्ट में कुछ एक को सिलेक्ट कर लेना, अगर टाइम है तो जरूर क्वेश्चन पढ़ लेना। जब रिटर्न में आओ तो फर्स्ट क्वेश्चन कंपल्सरी कंप्यूटेशन वाला नहीं करना, उसको सेकंड या थर्ड क्वेश्चन करना, सेम फॉर आईडीटी। इस तरह से कुल मिला के पेपर अटेम्प्ट करना है, दिमाग यूज करना, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल मत फॉलो करना। हर जन का अप्रोच अलग होगा, हर जन का पढ़ने का तरीका अलग होगा। You know your strength और कल के एग्जाम में उसको यूज करने का टारगेट रखना। पेपर लेंदी होता है टैक्स में, इसमें कोई दो राय नहीं है, हर बच्चे से आप वही सुनने वाले हो, पेपर लेंदी होगा बट कोई दिक्कत नहीं है, we know how to manage. इस बोल के तो ये पढ़ाया बताया ना स्ट्रैटेजी। अगर पेपर लेंदी है कोई दिक्कत नहीं है, नोट पे कट डाउन कर दो यार, कहीं मार्क्स नहीं कटने वाले, नोट्स पे कट डाउन कर दो। It is still okay to lose one mark notes cut के, rather than leaving one question unattempted. First minute से लास्ट मिनट तक टारगेट ये रखना बॉस, हंड्रेड मार्क्स फुल अटेम्प्ट होना चाहिए in the best possible manner. Exam hall से जब तुम बाहर निकलो बस यही होना चाहिए।
उसके बाद थोड़ा बहुत तो ऑब्वियस सा बात है ना, वो छूट ही जाएगा because the paper will be lengthy, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो ऑल द बेस्ट, बहुत अच्छी तरीके से अटेम्प्ट करना कल के पेपर को। कहीं पे भी कोई डाउट लगे या कोई क्वेरी हो, so I am available for you, do reach out to me. Bye bye, all the best.